नमस्कार आप देख रहे हैं टाइंस न्यूज और मैं हूँ आपके साथ कंचन इन दौर के अरुटम थाना शेट्र में लगाता चोरी की वारदाते सामनी आ रही हैं इसके बाद रहवासी भी सहमे हुए हैं वही देर रात में हम्माल कॉरणी के रहवासियों ने एक चोर को प धरवालों का आवाज आई तो उन्होंने उपर जाका देखा तो एक चोर इन्हें नजर आया जब इसे पकड़ने की कोशिश की तो वो बचने के लिए छट से कुड़ गया आवास सुनकर आसपास के रहवासी भी खटा हो गया जिससे मौकेस से ही पकड़ दिया गया चोर के पहरों में भी चोटे आ गई है नाम पता पूछने पर उसने अपना नाम सिया राम बताया जो खनवा जिले के रहने वाला है रहवासी उन्हें पकड़ कर पुलिस के हवाले किया पुलिस ने आज उसे एक रिफ्तार का न्यालाय वे पेश किया है जहां से उससे जेल पहुआ था और चत से दूसरे चत में कूद रहा था कूदने की आवाज जब लोगों ने सुनीत ऊपर जाके देखा यह लड़का घुसा हुआ था उसको उन लोगों ने पकड़ा और जो जिनके घर पे घुसा था जब लोग चत में पहुँचे तो चत से नीचे कूद गया यह लोग सब बाहर निकल के आये और लोगों ने उसको पकड़ा और फिर थाने लेकर आये थे तो जो लड़का था उसका नाम सियाराम पिता तुकाराम धोपे है जो ग्राम परेडी थाना धनगाओं जिला खंडवा कर रहने वाला था पहले चंदर नगर में कहीं प्राइपत निवासी हमाल कालोनी के छट में चड़ गुज के और वहां ये दूसरी बाउंडी एक चट से दूसरी चट में कूद रहा था चोरी करने की दियाद से जहां पर इन लोग को भनक लगने पर इन लोगों पकड़के थाने पर लाकर उसको पेस किया था जिसको गि कर उसके जो प्लास्टर कच्छा प्लास्टर है दौक्टर द्वारा चड़ाये गया है